हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी ओके होंगे। और लास्ट वीडियो में मैंने आप आपको बताया था ऑर्गेनिज्म कैसे बनते हैं, पॉपुलेशन कैसे बनता है, कम्युनिटी क्या होती है, ठीक है। आज इकोसिस्टम क्या होता है, ये सारी चीज़ें मैंने आपको पिछले वीडियो में बताई थी। और इस वीडियो में जो हमारा मेन टॉपिक रहेगा वो हमारा मेन टॉपिक रहेगा biome. तो इसमें हमारा मेन टॉपिक biome रहेगा। आप देख रहे हैं biome को, ठीक है। और biome कैसे बनता है पहले आप ये समझ लीजिए, फिर मैं आपको बताऊंगा कि biome होता क्या है, ठीक है। जैसे पिछली वीडियो में हम लोगों ने बात की थी इकोसिस्टम की, किसकी बात की थी हम लोगों ने? इकोसिस्टम की बात की थी। तो इकोसिस्टम और प्लस इकोसिस्टम यानी कई सारे इकोसिस्टम आपस में मिल जाते हैं तो biome बनाते हैं। एक बात आप यहाँ पे ध्यान रखेंगे, इकोसिस्टम जो होते हैं वो मतलब कि किसका रोल था आपका? कम्युनिटी प्लस अबायोटिक फैक्टर का रोल था। तो इकोसिस्टम, अब आप बात आती है कि biome क्या होता है, तो biome क्या है? इकोसिस्टम आपस में मिल जाते हैं, छोटे-छोटे इकोसिस्टम आपस में मिल जाते हैं। जैसे एक अगर हम लोग तालाब की बात करें तो तालाब एक इकोसिस्टम है, लेकिन अगर महासागर की हम लोग बात करें तो एक biome होता है। वैसे हम लोग इस वीडियो में टेरेस्ट्रियल जो आपका biome होता है, जो पृथ्वी भी पाया जाता है, मोस्टली हमारी NCERT ने वही दिया है क्लास ट्वेल्थ में, और इसमें नीट में बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं इस। और इसके अलावा आप लोग बोर्ड अगर एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए आपके लिए बहुत ही एसेंशियल वीडियो होगी। तो देखिए स्टार्ट करते हैं biome के बारे में। सबसे पहले देखते हैं biome की डेफिनेशन क्या होती है। बहुत आसान तरीके से आपको biome की डेफिनेशन सिखाई जाएगी, ठीक है। लिखा हुआ है बड़े इकोसिस्टम को biome कहते हैं। मैंने आपको अभी बताया था इकोसिस्टम का ही फॉर्म biome होता है, इसे जीवोम हिंदी में बोलते हैं, ठीक है। तो बड़े इकोसिस्टम को क्या कहते हैं? biome कहते हैं। जैसे जैसे क्या हो सकता है, जैसे जलीय हो सकता है biome और स्थलीय biome हो सकता है, ठीक है। अब आगे और अगर हम लोग बात करें इसकी तो देखिए आगे देखते हैं। आगे लिखा हुआ है biome में, देखिए लिखा हुआ है कि biome में चरम समुदाय एक समान होता है। मतलब चरम का मतलब क्या है, यहाँ पे पीक स्टेज पे कोई एक ही समुदाय होगा, ठीक है। इसी चरम समुदाय के द्वारा इसे आसानी से पहचाना जा सकता है। जैसे मान लीजिए क्या हो सकता है कि बहुत सर्दी हो सकती है, बहुत गर्मी हो सकती है, I mean बर्फ पड़ सकती है वहाँ पर, यानी कोई ऐसी विशेषता होगी वहाँ पर जिसके कारण इस biome की पहचान होगी। अगर गर्मी ज़्यादा हो रही है तो अलग biome का नाम होगा, सर्दी ज़्यादा हो रही है तो अलग biome का भी, इसके टाइप भी पढ़ेंगे हम लोग इसी वीडियो में। तो क्या लिखा है, biome चरम समुदाय एक ही समान होता है, इसी चरम समुदाय के द्वारा इसे आसानी से पहचाना जा सकता है। अक्षांश तथा देशांतर इसकी सीमा को निर्धारित करता है, यानी अक्षांश, अक्षांश हमारी अक्षांश रेखाएं और देशांतर रेखाएं जो होती हैं हमारी ग्लोब में, ठीक है। तो ये दोनों जो रेखाएं होती हैं ये दोनों क्या करती हैं, इसकी सीमा को निर्धारित करती हैं कि कहाँ से कहाँ तक ये आपका biome फैला हुआ है। biome निम्न प्रकार के होते हैं, आप देख लीजिए।
सबसे पहला biome हमारा इसमें है वो है टुंड्रा biome. देखिए इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा था, आप लोग बड़े कंफ्यूज रहते हैं इस चीज़ को लेके कि टुंड्रा biome क्या होता है। इनके मैंने एग्जाम्पल, सेलेक्टेड एग्जाम्पल वो लिए हैं जो आपके NCERT ने दिए हुए हैं, ठीक है। डेफिनेशन मैंने अपनी खुद बनाई है, आप इसको समझिए आसान भाषा में। लिखा हुआ है 60 डिग्री उत्तरी अक्षांश से ऊपर के क्षेत्र, यानी 60 डिग्री जो आपका अक्षांश होता है उत्तर साइड में, उससे ऊपर के क्षेत्र जो होते हैं वो टुंड्रा कहलाते हैं। यानी इस एरिया से ऊपर जो क्षेत्र पाए जाएंगे वो टुंड्रा कहलाएंगे। जो आपकी NCERT ने एक डायग्राम दिया है उसको मैंने लास्ट स्लाइड में लिया है, इन दोनों डायग्राम को आप वो डायग्राम भी समझेंगे, पहले इनकी डेफिनेशन देख लीजिए। तो लिखा है 60 डिग्री उत्तरी अक्षांश से ऊपरी क्षेत्र टुंड्रा biome कहलाता है। इसी क्षेत्र पर टिम्बर लाइन पाई जाती है। टिम्बर लाइन क्या होती है आप अभी समझेंगे। इसी स्थान पे क्या पाई जाती है, टिम्बर लाइन पाई जाती है। इस लाइन की एक विशेषता होती है कि इस पर वृक्ष नहीं पाए जाते हैं, मतलब कि जो टिम्बर लाइन होती है उस पर वृक्ष नहीं पाए जाते हैं। यहाँ पर वर्ष भर बर्फ जमी रहती है। बर्फ भर मतलब कि यहाँ की जो मिट्टी होती है वो कवर्ड रहती है। किससे कवर्ड रहती है तो आप बताएंगे यहाँ की जो मिट्टी होती है वो बर्फ से कवर्ड रहती है, जिसके कारण यहाँ पर वृक्ष नहीं पाए जाते हैं, बड़े बड़े पेड़ नहीं पाए जाते हैं। इस स्थान पर तापमान एवं प्रकाश बहुत कम मात्रा में होता है। यहाँ पे टेम्परेचर और लाइट दोनों बहुत ही कम मात्रा में होते हैं। आगे देखिए, हिमालय पर 3600 यानी 3600 मीटर की ऊंचाई से अधिक ऊंचाई वाले स्थानों को एल्पाइन टुंड्रा कहते हैं। देखिए यहाँ पे टुंड्रा आपके एल्पाइन और पोलर टुंड्रा दो प्रकार के टुंड्रा होते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे एल्पाइन टुंड्रा का नाम दिया है, तो आप एल्पाइन टुंड्रा को ऐसे ये नीट वालों के लिए इंपॉर्टेंट है। एल्पाइन टुंड्रा जो होता है वो 36 मीटर की ऊंचाई से अधिक स्थान पे पाए जाते हैं, जबकि ध्रुवीय या पोलर जो टुंड्रा होते हैं वो आपके जो होते हैं वो मतलब पोल की तरफ पाए जाते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ लगभग 25 सेंटीमीटर वर्षा रिकॉर्ड की जाती है। यहाँ जो 25 सेंट बारिश होती है, वर्ष भर जो बारिश होती है वो लगभग क्या होता है 25 सेंटीमीटर के आसपास रिकॉर्ड की जाती है। आगे लिखा है इस biome पर मुख्य रूप से लाइकेन्स बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या पाया जाता है टुंड्रा पे? लाइकेन्स मिलते हैं, मॉसेस यानी फर्न जिनको बोलते हैं, तथा कुछ घासें पाई जाती हैं इस biome पे, ठीक है। आगे देखिए, आगे लिया हुआ है इसके अलावा इसके अलावा यहाँ कुछ जंतु जैसे लोमड़ी, ध्रुवीय भालू पाए जाते हैं। यहाँ पे दो जीव भी पाए जाते हैं, आप सॉरी जंतु भी पाए जाते हैं, लोमड़ी और ध्रुवीय भालू पाए जाते हैं। देखिए यहाँ पे मैंने एक विशेष टर्म दिया है, लिखा है परमाफ्रॉस्ट। ये परमाफ्रॉस्ट क्या होता है आप समझ लीजिए, आपसे शॉर्ट नोट में ये पूछा जा सकता है और पूछा भी जाता है परमाफ्रॉस्ट कहाँ बनते हैं, ऐसे करके क्वेश्चन आता है, या परमाफ्रॉस्ट किसे कहते हैं। In this region soil covered by snow और आइस, मतलब जो जहाँ पे परमाफ्रॉस्ट जिस स्थान पे बनते हैं वहाँ की जो मिट्टी होती है वो कवर रहती है बर्फ़ से, ठीक है। तो ये आपके परमाफ्रॉस्ट होते हैं। देखिए आगे देखते हैं, अगला आपका सेकेंड जो होता है biome वो होता है टेम्परेट कोनिफेरस फॉरेस्ट, या इसी को हम biome भी यानी टेम्परेट कोनिफेरस biome कह सकते हैं, या इसी को आप नॉर्थन biome या उत्तरी biome भी कहते हैं, ठीक है। अब देखिए इसके बारे में हम लोग समझते हैं ये क्या होता है। देखिए इस biome को टैगा biome कहते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि टैगा biome, biome किसे कहा जाता है, तो आप बताएंगे कि जो आपका टेम्परो टेम, टेम्परेट कॉर्निफेरस जो फॉरेस्ट होते हैं या biome होते हैं उन्हीं को हम लोग क्या बोलते हैं, उन्हीं को हम लोग बोल देते हैं आपका टैगा, ठीक है। तो टैगा किसे कहते हैं? और यहाँ पे जो आपके प्लांट होते हैं उनकी जो पत्ती होती है वो नोकदार होती है, मतलब निडल लाइक होती है। इनकी लीफ जो होती है वो कैसी होती है, ऐसे मान लीजिए आप निडल लाइक, ऐसी लंबी लंबी पत्तियाँ पाई जाती हैं इनके प्लांट में। आगे लिखा हुआ तथा नॉर्थ वुड biome भी कहते हैं इसी को बेटा, एक नॉर्थ वुड biome भी कहते हैं। यहाँ टुंड्रा के, यह टुंड्रा के दक्षिण में स्थित होता है। इसकी पोजीशन कहाँ होती है, तो ये टुंड्रा जो हमारा biome होता है उसके दक्षिण दिशा में ये पाए जाते हैं। आगे देखिए, आगे लिखा हुआ है इसमें हिमालय पर ये biome सत्रह सौ यानी सत्रह एक हज़ार सात सौ मीटर से तीन हज़ार मीटर की ऊंचाई पर मिलते हैं। इनकी जो पोजीशन है वो कितनी होती है, वो होती है यानी एक हज़ार सात सौ मीटर से और तीन हज़ार मीटर की ऊंचाई पर मिलते हैं ये वाले biome. और आगे लिखा है वार्षिक वर्षा जो होती है यहाँ पे बेटा वो पचास से एक सौ सत्तर सेंटीमीटर तक होती है। यहाँ की जो वार्षिक वर्षा है वो पचास से एक सौ सत्तर सेंटीमीटर तक होती है। अगर हम लोग यहाँ की और बात करें तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एवरेज विंटर टेम्परेचर मतलब कि यहाँ पे जो सर्दियों का टेम्परेचर होता है वो औसतन छः डिग्री सेंटीग्रेड होता है, तथा जो आपका सर्दी सर, गर्मियों का जो टेम्परेचर होता है वो आपका ट्वेंटी डिग्री सेंटीग्रेड तक होता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आगे लिखा हुआ है, आगे लिखा हुआ है यहाँ पे वेजिटेशन। बेटा यहाँ पे वेजिटेशन का मतलब ये होता है कि यहाँ पे कौन सी वनस्पतियाँ पाई जाती हैं। तो यहाँ पे वनस्पतियाँ जो होती हैं पाइनस, पाइनस यहाँ की मेन वनस्पति होती है। पाइनस की निडल जो लीफ जो होती है वो कैसी होती है, निडल लाइक होती है, ठीक है। सिल्वर फिर यहाँ पे पाया जाता है, होमोलॉग यहाँ पे ये सभी वनस्पतियों के नाम है। मैपल हो गया, साइ साइप्रस हो गया आपका, सैंडर हो गया। इसके अलावा यहाँ पे कुछ एनिमल्स भी मिलते हैं, उनको देख लीजिए, जैसे डियर हो गया, रैबिट हो गए, स्क्वायरल्स और आपका एल्क्स, इंसेक्ट, स्नेक, लिजार्ड आदि। लिजार्ड छिपकली, स्नेक सर्प, इंसेक्ट कीट आपके यहाँ पे क्या होते हैं, मिलते हैं। अब देखते हैं अगला biome, अगर हम लोग थर्ड biome की बात करें तो तीसरा होता है टेम्परेट डेसिड्यूअस फॉरेस्ट और biome, यानी शीतोष्ण पर्णपाती वन या biome. देखिए इससे बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आप लोग कंफ्यूज हो जाते हैं इन दोनों में, ठीक है, कि आपका ये पर्णपाती और नोकदारी यानी आपका नोकदार पत्ती वाले वन कौन से होते हैं, तो ये शीतोष्ण पर्णपाती होते हैं। पर्णपाती का मतलब जो पतझड़ जिनमें पाया जाता है वो पर्णपाती कहलाते हैं, ठीक है। अब देख लीजिए ये कहाँ मिलते हैं, कितना इनका टेम्परेचर होता है, क्या इनका अक्षांश और देशांतर होता है, इसकी बात हम लोग करेंगे। देखिए इसमें लिखा हुआ है इस प्रकार के biome, इस प्रकार के biome 1500 यानी 1500 से 2400 मीटर देशांतर, ये देशांतर पर तथा 40 डिग्री से 60 डिग्री अक्षांश पर पाए जाते हैं। मतलब कि ये आपकी इतनी इनकी ऊंचाई होती है और ये ये आपका जो अक्षांश और देशांतर के बीच ये पाए जाते हैं। उसके बाद अगर इसी की हम लोग बात करें, इस biome पर वार्षिक वर्षा कितनी होती है, यानी 100 से 250, 100 से 250 सेंटीमीटर तक इसमें क्या होता है बेटा, यहाँ पे बारिश होती है। आगे इसकी प्रॉपर्टी देखते हैं इस biome में और क्या होता है। देखिए यहाँ की वेजिटेशन की बात करेंगे हम लोग। यहाँ वेजिटेशन में अगर हम लोग देखें तो चौड़ी पत्ती वाले वृक्ष जैसे यहाँ पे जितने भी प्लांट होते हैं उनकी पत्तियाँ चौड़ी होती हैं, ठीक है, जैसे ऑक जिसको हम क्वायरस्कस बोलते हैं, वृक्ष, ठीक है, इन वृक्षों की पत्तियाँ पतझड़ की शुरुआत में ही गिर जाती हैं। इनकी एक विशेषता और होती है कि जब जैसे पतझड़ आने वाला होता है उससे पहले ही ये पौधे क्या करते हैं, अपनी पत्तियों को गिरा देते हैं। तो इनके एग्जाम्पल हुए वनस्पतियों के। अब बात करेंगे हम लोग एनिमल्स की, कौन-कौन से एनिमल यहाँ पे मिलते हैं। तो आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे, यहाँ पे एनिमल अगर देखें तो फ्रॉग्स मिलते हैं, फॉक्सेस मिलती हैं, टर्टल्स यानी कछुआ मिलते हैं, सैलामेंडर्स भी एक एनिमल होता है देखिए, ठीक है, लिजार्ड आप अभी जान चुके हैं, स्क्वायरल, रैबिट और डियर आदि यहाँ पे क्या होते हैं बेटा, पाए जाते हैं। अगला biome देखेंगे हम लोग। अगला फोर्थ biome जो होता है वो आपका होता है, फोर्थ biome जो होता है आपका वो होता है ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट और biome, ठीक है, नहीं उष्णकटिबंधीय वर्षा वन। उष्णकटिबंधीय वर्षा वन क्या होते हैं, कहाँ पाए जाते हैं, कितनी वर्षा होती है और क्या इसके एग्जाम्पल इसको सीखेंगे। तो देखिए इस प्रकार के biome में क्या होता है बेटा, इस प्रकार के biome, biome जो है वो भूमध्य रेखा के आसपास मिलते हैं। आपके जो भूमध्य रेखा होती है, विषुवत रेखा जिसे बोलते हैं, उसके आसपास ये पाए जाते हैं। यहाँ पूरे वर्ष अधिक वर्षा होती है। यहाँ पूरे वर्ष क्या होता है, वर्षा अधिक, यानी ये वाला biome जो है वो सबसे अधिक वर्षा वाला क्षेत्र होता है, ठीक है। सबसे अधिक वर्षा वाला क्षेत्र होने के कारण ही बेटा यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे क्या होता है देखिए, इनमें जैविक विविधता, विभिन्नता यानी सब, सबसे अधिक वर्षा हो रही तो सबसे ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी कहाँ होगी, आपकी इसी क्षेत्र में होती है। तो आपको जो शीत उष्णकटिबंधीय वर्षा वन होते हैं वहाँ पे क्या होता है, सबसे ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी पाई जाती है। क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि सबसे अधिक जैव विविधता कहाँ मिलती है। जैव विविधता का मतलब होता है कि सबसे अधिक प्रकार के जीव जंतु वनस्पतियाँ कहाँ पाई जाती हैं, तो इसी वाले biome या रीजन में आपको ये मिलती हैं। सबसे ज़्यादा प्लांट्स एंड एनिमल इसी biome में पाए जाते हैं, मैंने आपको अभी बताया, ठीक है। आगे देखते हैं बेटा, इस आगे क्या है इसमें, तो आगे इसमें दिया हुआ है बेटा, देखिए यहाँ तापमान सदैव एक समान उच्चतम रहता है, मतलब एक समान फिक्स रहेगा लगभग। जैसे अगर हम लोग बात करें हम लोग अपनी बॉडी की, तो टेम्परेचर कितना होता है, फिक्स होता है, ठीक है, थर्टी सेवन डिग्री सेंटीग्रेड ही रहना है। तो यहाँ पे तापमान सदैव समान उच्चतम रहता है, ठीक है। यहाँ का वातावरण गर्म, यहाँ गर्म जलवायु हमारे यहाँ की कैसी है, गर्म है क्योंकि हम भारत में रहते हैं। आर्द्रता युक्त होता है और नमी भी पाई जाती है हमारे यहाँ, ठीक है। इस biome पर वार्षिक वर्षा 200 से 300 सेंटीमीटर तक होती है, ये इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे जो इससे ऊपर भी होती है, 200 से 200 से 300 से अधिक वर्षा यहाँ पे रिकॉर्ड की जाती है। अब देखेंगे हम लोग आगे क्या है। आगे लिखा हुआ है भारत में उष्णकटिबंधीय वर्षा वाले वन पूर्वी हिमालय, देखिए पूर्वी कहाँ पाए जाते हैं भारत में, भारत में उष्णकटिबंधीय वर्षा वाले वन पूर्वी हिमालय जैसे असम, पश्चिमी बंगाल व पश्चिमी घाट, पश्चिमी घाट में कहाँ, केरल और अंडमान निकोबार आदि स्थानों पर क्या होते हैं, ये पाए जाते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं बेटा आगे क्या है इसमें। अब देखिए यहाँ पे वेजिटेशन और यहाँ के एनिमल्स देख लेते हैं हम लोग। देखिए वेजिटेशन का मतलब मैं आपको फिर बता दूं, वेजिटेशन का मतलब यहाँ पे है कि कौन सी वनस्पतियाँ पाई जाती हैं। तो सारे पौधे तो यहाँ पे मिलते ही मिलते हैं, उसके अलावा मुख्य रूप से जो यहाँ पे वनस्पति होती है वो डिप्टेरोकार्पस होता है, ये आपको इंपॉर्टेंट है याद रखना। और होपिया, ये दो वनस्पतियाँ हैं वो मुख्य रूप से यहाँ पाई जाती हैं, ठीक है। अब एनिमल की बात करें तो इन स्थानों पर परजीवी सामान्य रूप से पाए जाते हैं। परजीवी पौधे इन पे मतलब कि क्या होते हैं, परजीवी पौधे यहाँ पे क्या होते हैं, मुख्य रूप से पाए जाते हैं। जैसे कस्कुटा, बिस्कम, लोरेंथस, रैफ्लीसिया, सेमटेलम, ये पौधे हैं। रैफ्लीसिया का आपको पता है इसका सबसे बड़ा पुष्प होता है। कस्कुटा मेडिसिनल प्लांट है, लोरेंथस भी आपका ये मेडिसिनल प्लांट है, ठीक है। ये इस रीजन में आपके मुख्य रूप से पौधे पाए जाते हैं। उसके अलावा और देखते हैं इसमें क्या होता है बेटा। आगे अगर हम लोग बात करें तो देखिए फिफ्थ जो हमारा biome है वो है आपका grassland biome, घास स्थल biome. बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है, ठीक है। आपको बहुत सारे क्वेश्चन इससे मिलेंगे। वीडियो को लाइक करते चलिए, अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करते चलिए, ठीक है। अगर किसी में आप, यदि आप कोई बात समझने में या समझ आपको किसी बात को पूरी तरीके से आप नहीं समझ पाते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट अवश्य कीजिए, उसका रिप्लाई आपको ज़रूर किया जाएगा।
आगे देखिए, आगे दिखा, लिखा हुआ है इसमें, इस biome पर वार्षिक वर्षा लगभग 25 सेंटीमीटर से 75 सेंटीमीटर के बीच होती है, मतलब ग्रासलैंड पे, जो कि विंटर में कम तथा समर में अधिक होती है। मतलब कि सर्दियों में यहाँ बारिश कम होती है और गर्मियों में यहाँ पे बारिश अधिक होती है। अब देखेंगे हम लोग यहाँ पे कौन-कौन से ग्रासलैंड हैं, कहाँ किस एरिया में पाए जाते हैं। इस स्लाइड से आपको जरूर क्वेश्चन मिलेंगे, समझ लीजिए ध्यान से। देखिए नेम ऑफ ग्रासलैंड और प्लेस, कौन से प्लेस पे मिलता है। जैसे प्रेरीज, प्रेरीज होता है, वैसे ये प्रेरीज, प्रेरीज जो होता है वो आपका कहाँ पाया जाता है, नॉर्थ अमेरिका में पाया जाता है। पंपास आपको पता है, ये पंपास लिखा हुआ है, पंपास नहीं है पंपास है, यहाँ पे एक मात्रा लगा लीजिए आप। पंपास जो होता है वो साउथ अमेरिका में पाया जाता है। वैसे स्टेपीज, स्टेपीज जो है वो आपका यूरोप और एशिया में पाया जाता है। और आपका ट्रूसॉक्स जो होता है, ट्यूसैक्स बोलते हैं इसको, ट्यूसैक्स, ठीक है, ट्यूसॉक्स, ये ट्यूसॉक्स होता है जिसको, जो आपका अफ्रीका में पाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट biome जो है हमारा वो है desert biome, यानी मरुस्थलीय biome कहाँ मिलते हैं। तो देखिए मरुस्थलीय biome जो है, मरुस्थल biome मुख्य रूप से कर्क रेखा तथा मकर रेखा के पास 15 डिग्री से 35 डिग्री अक्षांश के मध्य उत्तर तथा दक्षिण में पाए जाते हैं। देखिए पूरी बात समझिए ध्यान से, कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच ये इतने का इसका ये आपका डिग्री में होता है 15 से 35 डिग्री के आसपास, और इसका जो अक्षांश व देशांतर इसके अक्षांश के मध्य उत्तर और दक्षिण दिशा में पाए जाते हैं। उत्तर दक्षिण दिशा में ये क्या होते हैं आपके desert biome पाए जाते हैं। कहाँ पाए जाते हैं आपको भी बताऊंगा, ठीक है। अगर हम लोग आगे बात करें इसकी तो देखिए आगे लिखा हुआ है वार्षिक वर्षा बहुत कम, लगभग 20 सेंटीमीटर से भी कम होती है। यहाँ पे बारिश ना के बराबर होती है। इस biome पर पौधे एवं जंतु बहुत कम पाए जाते हैं। इस biome पर पौधे और जंतु बहुत कम, क्योंकि बारिश नहीं होगी तो पौधे कैसे उगेंगे। यहाँ केवल साग पाए जाते हैं। साग श्रब होता है, श्रब्स पाए जाते हैं यहाँ पे, ठीक है। श्रब्स का मतलब जिनमें वुड नहीं बनती, जिनमें लकड़ी नहीं बनती है, ऐसे पौधों को हम लोग साग कहते हैं। जैसे आपका क्या हो गया, सरसों हो गया, ठीक है, और जैसे धनिया हो गया, ये सभी साग होते हैं आपके, श्रब कहलाते हैं। आगे लिखा हुआ है इसमें बेटा, विश्व में पाए जाने वाले कुछ महत्वपूर्ण biome, मरुस्थलीय biome जो पूरी दुनिया में पाए जाते हैं, उनके नाम आप देख लीजिए जो इम्पोर्टेंट हैं आपके लिए। देखिए जैसे सहारा मरुस्थल, बहुत पूछा जाता है सहारा मरुस्थल कहाँ है, तो नॉर्थ अफ्रीका में सहारा मरुस्थल है।
तिब्बत, गोबी और थार मरुस्थल एशिया में पाए जाते हैं। देखिए यहाँ पे ये पूछा जाता है कि कौन गर्म मरुस्थल कौन ठंडा मरुस्थल है, तो नोट में मैंने दे रखा है इसमें गोबी एवं गोबी एक शीत मरुस्थल है, ये कोल्ड डिजर्ट है आपका। सहारा, थार और तिब्बत ये जो आपके हैं वो कैसे हैं, वो हॉट डिजर्ट है, यानी गर्म मरुस्थल हैं। ठीक है, तो ये आपका देखते हैं, ये आपका हो गया आपका नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिए ये NCERT ने आपका डायग्राम दे रखा है, इसको समझिए। इसमें मैंने जो biome अभी आपको बताए हैं वो सारे biome यहीं पे दे रखे हैं। देखिए इधर जो आपका ये बना हुआ है ये टेम्परेचर है डिग्री सेंटीग्रेड में, ठीक है, और इधर जो है वो आपकी वर्षा है। देखो मीन एनुअल प्रेसिपिटेशन सेंटीमीटर में कितनी बारिश हो रही है, रेनफॉल आप इसको बोल सकते हैं, रेनफॉल है ये, क्या है रेनफॉल, कितनी वर्षा होती है यहाँ पे। Biome distribution with respect to annual temperature and precipitation, आप समझिए इस चीज़ को, ये NCERT का डायग्राम आप देख लेंगे, ये 13.1 है। अब इसमें हम लोग बात करें, देखिए सबसे पहले अगर हम लोग बात करें तो देखिए ध्यान से देखिए इसको, देखिए देखिए ये जो था सबसे पहले आपका टुंड्रा, टुंड्रा मैंने बताया था आपका ध्रुवीय और अल्पाइन तो दोनों दे रखे हैं, ठीक है। उसके बाद में मैंने कोनीफेरस फॉरेस्ट बताए थे आपको। देखिए ये वाला एरिया है कोनीफेरस का है, जो कि आपका 170 मतलब 50 से 170 के बीच में पाया था, तो 50 से 170 के बीच में यहाँ आपका मिलेगा ये। टेम्परेट फॉरेस्ट आपका ये देखो यहाँ पे है, ये आपका 75 से और लगभग दो ढाई सौ के आसपास मिलता है, ये आपका तीसरा है। उसके बाद में ट्रॉपिकल फॉरेस्ट आपका ये वाला है, ये एरिया आपका ट्रॉपिकल फॉरेस्ट का है, ठीक है। और अगर हम लोग बात करें ग्रासलैंड की, तो ग्रासलैंड वाला एरिया आपका ये है। ये देखो ग्रासलैंड मैंने बताया था ट्वेंटी फाइव फिफ्टीन से लगभग ट्वेंटी फाइव के मध्य पाया जाता है ये वाला। और डिजर्ट आपका देखिए ये ये यहाँ से यहाँ तक क्या है, डिजर्ट है। यहाँ पे ये देखिए रेनफॉल की बात करें तो यहाँ पे रेनफॉल देखो, देखो अगर डिजर्ट की बात करें, डिजर्ट में ट्वेंटी से कम होती थी ना रेनफॉल, तो ये देखो ये फिफ्टी है, फिफ्टी के लेस देखेंगे तो क्या होगा, ट्वेंटी होगा। तो ये आपका ये डायग्राम आपकी NCERT ने दिया हुआ है। सेकेंड डायग्राम और दे रखा है आपकी NCERT ने, देखिए मेजर बायोम्स ऑफ इंडिया, मतलब कि बड़े बड़े biome जो हैं भारत में उनकी आपको पिक दे रखी है। ए पे दे रखा है tropical rain forest, tropical rain forest आपका ये दे रखा है ए पे, ठीक है। ट्रॉपिकल का मतलब क्या हुआ बेटा, यानी आपका उष्ण कटिबंधीय वाला क्षेत्र है, यहाँ पे वनस्पतियाँ ज़्यादा मिलती हैं, ठीक है। अगला है डेसिडुअस फॉरेस्ट, ये दूसरा वाला है, बी डेसिडुअस वाला है। थर्ड जो है वो आपका डिजर्ट है, रेगिस्तान है, मरुस्थल है, ये देखिए मरुस्थल है। और फोर्थ है सी कॉस्ट, यानी आपका ये ग्रासलैंड वाला पार्ट है। ये देखिए इस तरीके से आप इन चीज़ों को समझ सकते हैं। तो बेटा अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, कोई प्रॉब्लम है किसी चीज़ को समझने में तो कमेंट ज़रूर करें। और आज मेरा एक क्वेश्चन है, आप इस वीडियो को अगर आपने देखा है तो आप उस क्वेश्चन को सॉल्व करिए। क्वेश्चन नोट कीजिए आपका, हमारा आज का क्वेश्चन जो है वो है, कि जो आपका उष्णकटिबंधीय वर्षा वन होते हैं उनमें कितनी वर्षा रिकॉर्ड की जाती है। क्वेश्चन एक बार पुनः सुन लें कि जो आपका उष्णकटिबंधीय वर्षा वन या ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट होते हैं वहाँ पर कितनी सेंटीमीटर वर्षा रिकॉर्ड की जा सकती है या की जाती है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जवाब आप कमेंट बॉक्स में दीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें, अपने आस पड़ोस सफाई रखें। Take care.